नमस्कार कोरोना वैस्विक महमारी के खिलाब लड़ते लड़ते अब हम अनलोग टू में प्रवेश कर रहे हैं और हम उस मौसम में भी प्रवेश कर रहे हैं जहां सर्दी, जुखाम, खांसी, बुखार ये सारे नजाने क्या क्या होता है ये मामले बढ़ जाते हैं ऐसे में मेरी आप सभी देशवाशियों से प्रार्थना है कि ऐसे समय अपना ध्यान दखिए साथियों ये बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्यू दर को देखें तो दुनिया के अनेक देशों की तुन्ना में भारत संबली हुई स्थिती में है समय पर किये गए लॉकडाउं और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलोग वन हुआ है व्यक्तिगत और सामाजिक वहवार में लापरवाई जरा बढ़ती ही चली जा रही है पहले हम मास को लेकर दो गज की दूरी को लेकर 20 सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्क थे लेकिन आज जब हमें जादा सतर्कता की जरुवत है तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है साथियों लोकडाउन के दोरान पहुत गंभीरता से नियमों का पालन किया गया था अब सरकारों को स्थानिय निकाई की संस्ताओं को देश के नागरीकों को फिर से उसी तरह की सतर्कता दिखाने की जरुवत है विशेशकर कंटेंडमेंट जोन्स उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहें हमें उन्हें टोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सार्वजनिक स्थल पर मास्क पहने भी न गए थे भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए ये 130 करोड देश वाचों के जीवन की रक्षा करने का अभ्यान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान न तरी कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों लॉकडाउन के दौरान देश की सर्वोच्च प्रात्मिक्ता रही कि ऐसी स्थिती ना आये कि किसी गरीब के घर में चूला न जले केंद्र सरकार हो राज्य सरकारें हो सिविल सोसाइटी के लोग हो सभी ने पूरा प्रयास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई गरीब भाई भेन भूखा न सोय देश हो या व्यक्ति समय पर फैसले लेने से किसी भी संकट का मुकाबला करने की शक्ति अनेक गुना बढ़ जाती है इसलिए लॉगडाउन होते ही सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आई इस योजना के तहट गरीबों के लिए पौने दो लाग करोड रुपिय का पैकेज दिया गया साथियों बीते तीन महिनों में बीस करोड गरीब परिवारों के जंदन खातों में सीधे 31,000 करोड रुपिया जमा करवाए गए हैं इस दोरान नव करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में 18,000 करोड रुपिय जमा हुए हैं इसके साथ ही गाउं में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभियान तेज गति से आरम कर दिया गया है इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुपिय खर्च कर रही है लिकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आश्चरे में डुबो दिया है वो ये कि कोरोना से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महेने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या चावल मुप्त दिया गया इसके अतिरिक प्रती परिवार हर महेने एक किलो दाल भी मुप्त दि गई यानि एक तरस से देखे तो अमेरिका की कूल जनसंख्या से डाई गुना अधिक लोगों को ब्रिटेन की जनसंख्या से बारा गुना अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभक दो गुने से जादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है साथियों आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपूर्ण गोश्णा करने जा रहा हूं साथियों हमारे यहां वर्षा रूतु के दोरान और उसके बात मुख्य तौर पर क्रिशिक शेत्र में एग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज्यादा काम होता है अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है जुलाई से धीरे धीरे त्योहारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरुपुर निमा है फिर शावन शुरू हो रहा है फिर पंदरा अगस्त आएगी रक्षा बंदन आएगा कृष्णा जन्मास में आएगी गनेश चतुर्थी आएगी ओनम होगा और आगे जाएं तो काटी बियू है नवरात्री है दुर्गा पूजा है दशारा है दिपावली है छठी महिया की पूजा है तो हारों का ये समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना का विस्तार अब दिवाली और छठ पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा यानि असी करोड लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई अगस सितंबर अक्तूबर नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोड से जादा गरीब भाई बहनों को हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महिया कराया जाएगा और साथ ही प्रत्यक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा साथियों प्रदान मंत्री गरीब कल्याण अन्य योजना के इस विस्तार में नब्बे हजार करोड रुपिय से जादा खर्च होंगे और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें तो ये करीब करीब डेड़ लाग करोड रुपिया हो जाता है अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देखा है कई राज्यों ने तो बहुत अच्छा काम भी किया है बाकी राज्यों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि इसको काम को आगे बढ़ा है और काम क्या है अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की ववस्ता भी हो रही है यानि एक राश्ट एक राशनकार वन नेशन वन राशनकार इसका सबसे बड़ा लाप उन गरीब साथियों को मिलेगा जो रोजगार या दूसरी आवशक्ताओं के लिए अपना गाउं छोड़कर के कहीं और जाते हैं किसी और राज्य में जाते हैं साथियों आज गरीब को जरूरत मंद को सरकार अगर मुप्त अनाज दे पा रही हैं तो इसका स्वे प्रमुकृप से दो वर्गों को जाता है पहला हमारे देश के महंतिक किसान हमारे अन्नदेता और दूसरा हमारे देश के इमानदार टैक्सपेयर आपका परिश्रम आपका समर्पन ही जिसकी वज़े से देश ये मदद कर पा रहा है आपने देश का अन्न भंडार भरा है इसलिए आज गरीब का स्रमिक का चुला जल रहा है आपने इमानदारी से टैक्स भरा है अपना दाईत्व निभाया है इसलिए आज देश का गरीब इतने बड़े संकट से मुकावला कर पा रहा है मैं आज हर गरीब के साथ ही देश के हर किसान हर टैक्स पेयर का रुदय से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं उन्हें नमन करता हूं साथियों आने वाले समय में हम अपने प्रयासों को और तेश करेंगे हम गरीब पीडीत शोसीत वंचीत हर किसी को ससक्त करने के लिए निरंतर काम करेंगे हम सारी एहत्याद बरत्ते हुए एकोनोमिक एक्टिविटीज को और आगे बढ़ाएंगे हम आत्मंदिर भर भारत के लिए दिन रात एक करेंगे हम सब लोकल के लिए वोकल होंगे इसी संकर्प के साथ हम एक सो तीस करोड देश्वासियों को मिल जुल करके संकर्प के साथ काम भी करना है आगे भी बढ़ना है फिर से एक बार मैं आप सब से प्रांशना करता हूं आपके लिए भी प्रांशना करता हूं आप से आंगरह भी करता हूं आप सभी स्वस्त रहिए दो गज की दूरी का पालन करते रहिए गमशा फेस कवर मांस ये हमेशा उप्योग कीजिए कोई लाप परवाही मत बरती है इसी आगरह इसी कामना के साथ मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं दन्यवाद